नमस्कार दोस्तों, स्वागत है YouTube चैनल SUNBIK Classes पे। आज का वीडियो है प्रमुख शहर एवं उसके क्या-क्या उपनाम है, यानी निक नेम क्या है। तो आइए जानते हैं भारत के खूबसूरत शहर के और किस नाम से प्रसिद्ध है। तो सबसे पहले देखते हैं उज्जैन, जो मध्य प्रदेश में है, वहाँ मंदिरों को शहर कहा गया है। उज्जैन को मंदिरों का शहर कहा गया है। त्रिवेंद्रम की बात करें जो तिरुवनंतपुरम केरल में है, तो मूर्तियों का शहर, भारत का सदाबहार शहर, मूर्तियों का शहर और भारत का सदाबहार शहर कहा गया है त्रिवेंद्रम को। ईटानगर जो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है, उसे कहा गया है उगते सूरज की भूमि, उगते सूरज की भूमि ईटानगर को। भिलाई छत्तीसगढ़ की बात करें तो स्टील सिटी ऑफ इंडिया कहा गया है भिलाई छत्तीसगढ़ को। दिसपुर की बात करें जो असम में है, उसे भी मंदिरों का शहर कहा गया है। भारत में कई शहर को मंदिरों का शहर कहा गया है, लेकिन अगर प्रश्न आता है तो उसमें कि मंदिरों का शहर किसे कहा जाता है, तो ऐहोल को कहा जाता है मंदिरों का शहर। कई बार प्रश्न इसे पूछा गया है, लेकिन अगर ऐहोल नहीं है तो उज्जैन है तो उज्जैन का ऑप्शन दीजिएगा, अगर दिसपुर है तो वहाँ भी मंदिरों का शहर कहा गया है। तूतीकोरिन की बात कर ले तो पर्ल सिटी और भारत का पर्ल हार्बर तूतीकोरन को कहा गया है। तूतीकोरन को भारत का पर्ल हार्बर या पर्ल सिटी। अल्लापुझा केरल में है, उसे पूरब का वेनिस कहा गया है। वायनाड केरल को कहा गया है भगवान का बगीचा। कोझिकोड जो कालीकट केरल में है, उसे मसालों का शहर कहा गया है, मसालों का शहर। कोच्चि या कोचिन केरल को केरल का प्रवेश द्वार, अरब सागर की रानी और मसालों का शहर कोचिन को कहा गया है। यानी केरल का प्रवेश द्वार, अरब सागर की रानी, मसालों का शहर भी कोचिन को कहा गया है। लेकिन अगर कोचिन नहीं है, कोझिकोड है, तो कोझिकोड को कहा गया है मसालों का शहर। विशाखापत्तनम जो आंध्र प्रदेश में है, उसे भाग्य का शहर कहा गया है। भीमावरम आंध्र प्रदेश में है, झींगे का शहर, भारत का दूसरा बारदोली किसे कहा गया? भीमावरम को, जो आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट बात करते हैं धर्मावरम जो आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश की सिल्क सिटी कहा जाता है धर्मावरम को। लाइम सिटी, लाइम सिटी कहा गया है पिंडुगुराला आंध्र प्रदेश का। विजय का स्थान कहा गया है विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश का, विजय का स्थान। राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में है, उसे कहा गया है सांस्कृतिक शहर। राजमुंद्री को कहा गया है सांस्कृतिक शहर। भारत का आध्यात्मिक राजधानी किसे कहा गया है? तो तिरुपति को, आध्यात्मिक राजधानी तिरुपति को, जो आंध्र प्रदेश में है। आंध्र ऊटी कहा गया है मदनापल्ली को, मदनापल्ली को आंध्र ऊटी कहा जाता है। भारत का पावर हब, भारत का पावर हब कोरबा छत्तीसगढ़ को कहा गया है। भारत का पावर हब कोरबा छत्तीसगढ़ को भारत का पावर हब। श्रीनगर जम्मू कश्मीर को कहा गया है झीलों का शहर। अगर प्रश्न में आता है कि झीलों का शहर किसे कहा गया तो श्रीनगर। लीची का शहर, लीची का शहर मुजफ्फरपुर बिहार को कहा गया है। मुजफ्फरपुर बिहार को लीची का शहर कहा गया है। ज्ञान की भूमि, ज्ञान की भूमि किसे कहा गया है? तो नालंदा बिहार को यहाँ ज्ञान की भूमि कहा गया है।
बहुत पहले यहाँ नालंदा विश्वविद्यालय काफ़ी प्रसिद्ध था, जिसे बख्तियार खिलजी ने जला दिया था, इसलिए इस भूमि को ज्ञान की भूमि कहा जाता है। बारदोली गुजरात की बात करें तो कहा जाता है बटर सिटी, बारदोली गुजरात को। ग्रीन सिटी किसे कहा गया है? तो गांधीनगर गुजरात को। ग्रीन सिटी गांधीनगर गुजरात को। भारत का बोस्टन, भारत का मैनचेस्टर, ये दोनों अहमदाबाद गुजरात को कहा गया है। भारत का बोस्टन या भारत का मैनचेस्टर किस शहर को? तो अहमदाबाद गुजरात को। मिलेनियम सिटी गुरुग्राम हरियाणा को कहा गया है मिलेनियम सिटी। बुनकरों का शहर कहा गया है पानीपत को। बुनकरों का शहर कहा गया है Panipat. Temple city of India, temple city of India Bhubaneswar Orissa को कहा गया है टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया। अब आइए बात करते हैं सिल्वर सिटी, तो कटक उड़ीसा को कहा गया है सिल्वर सिटी। ट्विन सिटी किसे कहा गया है? तो हैदराबाद सिकंदराबाद को ट्विन सिटी, जुड़वा शहर कहा गया है, ये तेलंगाना में है Hyderabad Secunderabad. Gateway of north east India Guwahati Assam को कहा गया है gateway of north east India. रैलियों का शहर नई दिल्ली में, यहाँ सबसे ज़्यादा रैली होती है, रैलियों का शहर नई दिल्ली में। शाही शहर पटियाला पंजाब को शाही शहर। गोल्डन सिटी अमृतसर पंजाब को कहा गया है गोल्डन सिटी। बगीचों का शहर कपूरथला को, बगीचों का शहर कपूरथला को। Power hub city Mundi Madhya Pradesh. Next अगर बात कर रहे हैं झीलों का शहर, तो भोपाल को भी कहा गया है झीलों का शहर। ऐसे ज़्यादातर के अगर ऑप्शन में रहे तो श्रीनगर को कहा गया है झीलों का शहर, लेकिन अगर श्रीनगर ऑप्शन में नहीं है तो भोपाल मध्य प्रदेश का। ये कई बार ऐसा प्रश्न आता है कि ऑप्शन में नहीं रहता है श्रीनगर तो भोपाल रहता है, उसमें भोपाल को आपको टिक मारना है। नेक्स्ट है मिनी मुंबई। मिनी मुंबई कहा जाता है इंदौर मध्य प्रदेश को, और लगातार छः से सात बार सबसे स्वच्छ शहर का दर्जा भी मिला है, जीता है इंदौर को। सोया प्रदेश मध्य प्रदेश को, सोया प्रदेश मध्य प्रदेश। झीलों का शहर नैनीताल उत्तराखंड को भी कहा जाता है। देखिए तीन झीलों का शहर में आ जाता है, श्रीनगर, भोपाल और नैनीताल। अब वो ये देखना है कि ऑप्शन में क्या है। से सबसे अगर नैनीताल और श्रीनगर दोनों हैं तो आप श्रीनगर को टिक कीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं मसूरी उत्तराखंड पर्वतों का रानी। पूरब का पेरिस पौंडीचेरी या पुडुचेरी कहते हैं। भारत का स्कॉटलैंड किसे कहते हैं? कुर्ग कर्नाटक को। भारत की कोयला राजधानी धनबाद झारखंड। भारत की कोयला राजधानी धनबाद झारखंड को कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं भारत का Pittsburgh steel city of India Jamshedpur Jharkhand. पूरब को स्कॉटलैंड किसे कहा जाता है? तो शिलोंग मेघालय के। भारत का चाय शहर डिब्रूगढ़ असम को कहा जाता है। भारत का चाय शहर डिब्रूगढ़ असम। भारत का रेशम शहर भागलपुर बिहार को।
सिल्क सिटी भागलपुर बिहार को। मैंगो सिटी या आमों का शहर मालदा पश्चिम बंगाल को कहा गया है। मैंगो सिटी आमों का शहर। पहाड़ियों की रानी दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल को कहा गया है। महलों का शहर या डायमंड हार्बर कोलकाता को कहा गया है। महलों का शहर और डायमंड हार्बर कोलकाता को। अगर ब्लैक डायमंड की भूमि कहा जाए तो आसनसोल को कहा गया है, पश्चिम बंगाल के में है आसनसोल ब्लैक डायमंड की भूमि। ब्लू सिटी सन सिटी ये जोधपुर राजस्थान को कहा गया है, ब्लू सिटी या सन सिटी। भारत की पेरिस या गुलाबी शहर, दोनों में से कोई एक नाम कहिए, जयपुर ही ऑप्शन में आएगा। भारत को पेरिस किसे कहा गया तो जयपुर, गुलाबी शहर जयपुर। भारत की स्वर्ण नगरी जैसलमेर राजस्थान। नेक्स्ट है भारत का स्विट्जरलैंड कश्मीर को कहा गया है, जो जम्मू कश्मीर है। भारत का स्विट्जरलैंड है कश्मीर। स्पेस सिटी भारत का गार्डन सिटी, भारत का सिलिकॉन वैली, साइंस सिटी, ये सारे नाम हैं बेंगलोर कर्नाटक को। स्पेस सिटी भारत का गार्डन सिटी, भारत का silicon valley, science city Bangalore Karnataka को कहा गया है। नागपुर महाराष्ट्र को कहा गया ऑरेंज की सिटी, यहाँ ऑरेंज काफ़ी मात्रा में उत्पादन होता है, तो ऑरेंज सिटी नागपुर महाराष्ट्र। सात टापुओं का नगर भारत का हॉलीवुड, सात टापुओं का नगर अब भारत का हॉलीवुड कहा गया है तो मुंबई को। दक्कन की रानी, दक्कन की रानी पुणे को कहा गया है। अंतरिक्ष का शहर बेंगलुरु, अंतरिक्ष का शहर बेंगलुरु। पहलवानों का शहर कोल्हापुर महाराष्ट्र। सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई को। दुनिया का चमड़ा शहर उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर उत्तर प्रदेश को कहा गया है। दुनिया का चमड़ा शहर उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर को कहा गया है। अगर हम बात करें आगरा उत्तर प्रदेश के तो ताज का शहर पेठा नगरी आगरा को। इलाहाबाद या प्रयागराज उत्तर प्रदेश से कहा जाता है ईश्वर की बास, प्रधानमंत्रियों की शहर और संगम सिटी। इलाहाबाद को ईश्वर की बास, प्रधानमंत्रियों का शहर, संगम सिटी कहा गया है। नेक्स्ट देखते हैं वाराणसी, मंदिरों एवं घाटों का नगर वाराणसी, मंदिरों एवं घाटों का नगर वाराणसी। नवाबों का शहर कहा जाता है लखनऊ को, नवाबों का शहर लखनऊ को। खुशबुओं का शहर कन्नौज को, खुशबुओं का शहर कन्नौज को कहा जाता है। सुरमा सिटी बरेली को कहा जाता है, सुरमा सिटी बरेली का सुरमा प्रसिद्ध है। ताला नगर अलीगढ़ को, ताला नगर कहा जाता है अलीगढ़ को। अगर हम नोएडा की बात करें तो एनसीआर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र नोएडा को कहा जाता है। पीतमपुरा भारत का डेट्रॉइट, पीतमपुरा को कहा जाता है, भारत का डेट्रॉइट पीतमपुरा। मैसूर को कहा जाता है कर्नाटक का रत्न, मैसूर को कहा जाता है कर्नाटक का रत्न। छत्तीसगढ़ को कहा जाता है धान की डलिया, छत्तीसगढ़ को धान की डलिया कहा जाता है या धान का कटोरा भी कहा जाता है। मदुरई को त्योहारों का नगर कहा जाता है, मदुरई को त्योहारों का नगर। और जमशेदपुर की अगर हम बात करें तो इस्पात नगरी कहा जाता है जमशेदपुर का। ये था भारत के खूबसूरत शहर एवं उसके उपनाम। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।